Hello friends, आप सब कैसे हैं? मैं हूं ज्योत्सना। एक बार फिर से मेरे चैनल Jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूं banana pastry. इसे बनाना सच में बहुत ही आसान है। इसे मैंने बनाना और ब्रेड से तैयार किया है। मुश्किल से इसे बनाने में मुझे पाँच मिनट का ही समय लगा है। इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा समय और सामान की भी ज़रूरत नहीं है। झटपट से बनने वाली ये रेसिपी है और बच्चे तो इसे स्पेशली बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे और यहाँ तक कि बच्चे भी इसे आसानी से ही बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की recipe. Hello friend, Jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। रेसिपी पसंद आने के बाद प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। सब्सक्राइब का ये लाल बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ये पूरी तरीके से फ्री है। चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। banana pastry बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन से चार ब्रेड ली है और एक मैंने यहाँ पे बनाना का यूज़ किया है। हमें फ्रेश बनाना का ही यूज़ करना है। चलिए सबसे पहले हमें इन ब्रेड की साइड्स काटनी है। चाकू लेंगे और चाकू की हेल्प से इस तरीके से हम धीरे धीरे करके हम इसके साइड्स काट देंगे। अगर आपका चाकू तेज़ नहीं है और साइड काटने में दिक्कत हो रही है तो आप चाकू को थोड़ा सा गैस पे गर्म भी कर सकते हैं। हल्का सा गर्म हो जाने के बाद हमारी ब्रेड के साइड्स भी बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। चलिए इस तरीके से अब बाकी बची हुई ब्रेड की भी मैंने यहाँ पे साइड काट दी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए अब हमें आगे बढ़ना है। ब्रेड की साइड काट देने के बाद मैंने यहाँ पे इस बनाना को पील आउट कर दिया है। इसके छोटे छोटे टुकड़े करेंगे अब हम। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक ब्रेड ली है और यहाँ मैंने चॉकलेट स्प्रेड का यूज़ किया है। चॉकलेट स्प्रेड इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। इसे हमें इस ब्रेड के ऊपर स्प्रेड करना है, अच्छे से लगाना है। अगर आपके पास चॉकलेट स्प्रेड नहीं है तो आप नॉर्मल चॉकलेट को भी मेल्ट करके लगा सकते हैं। चाहे तो इसकी बजाय आप चॉकलेट सिरप का भी यूज़ कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से आप पर डिपेंड है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे बनाना के छोटे छोटे टुकड़े डाल दिए हैं। इन्हें मैंने पतली स्लाइस में ही काटा है। ये देखिए इस तरीके से मैंने इन्हें डेकोरेट किया है इस ब्रेड के ऊपर। यहाँ पर मैंने छः बनाना के पीसेस लगाए हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब मैंने फिर से एक और ब्रेड ली है और इसे मैंने यहाँ पे टॉप पे रख दिया है। चॉकलेट स्प्रेड लेंगे फिर से एक बार और इसे अच्छी तरह से पूरी ब्रेड के ऊपर लगा देंगे। ये देखिए अब फिर से हमें बनाने के पीसेस लेने हैं और यहाँ पर भी मैंने छः पीसेस का ही यूज़ किया है। ये आप देख सकते हैं कि इसे बनाना सच में कितने ही आसान है। छोटे से लेकर बड़े सभी इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। एक बार फिर से ब्रेड लेंगे, चॉकलेट स्प्रेड लेंगे और इसे हमें फिर से एक बार इस ब्रेड के ऊपर लगाना है। बच्चे ज़्यादातर फ्रूट्स खाने में आनाकानी भी करते हैं, तो अगर हम इस तरीके से pastry या फिर टोस्ट बनाएंगे तो बच्चे इजीली खा भी लेंगे। ये देखिए, चलिए अब मैंने यहाँ पे फिर से बनाना के छः पीस लगा दिए हैं।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच शहद लिया है, थोड़ा सा हनी लेंगे और मैंने इस तरह से हनी इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया है। हनी डालने से इन banana pastry का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। ये देखिए, चाकू की हेल्प से मैंने इसे काट दिया है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए हमारी banana pastry या बनाना टोस्ट पूरी तरह से तैयार है, आप देख सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने गैस का भी यूज़ भी नहीं किया है। मुश्किल से पाँच मिनट के अंदर ही ये बन के तैयार भी हो गई है। और इसे बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सामान और समय की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने बच्चों को कुछ डिफरेंट देना चाहते हैं तो इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और सब्सक्राइब का लाल बटन ज़रूर दबाएँ, पूरी तरीके से फ्री है। मैंने इंग्रेडिएंट्स लास्ट में रख दिए हैं, आप इन्हें भी पढ़ सकते हैं। Jyotsna kitchen में आपका स्वागत है। Thanks for watching.